आज एक बहुत बड़ी कटना हुई है टिक टोक सटार और बाजपा की एक वरिष्ट नेता सोना लिफ होगाट जी अमारे बीच नहीं रही अमारे राजनितिक विचार अलग अलग थे लेकिन अगर किसी के साथ अन्याय होगा तो हम सबसे पहले आवाद उठाने का काम करेंग आज उसके परिवार के हिसाब से और उसकी बातों के हिसाब से चाहे उसके पेज की बाते लगाएं चाहे पिछे की बाते लगाएं और काफी दिनों से हम देखते भी आ रहे थे उसके हिसाब से कहीं ना कहीं ये एक रहसे में मौत मानी जाएगी कोई गहरा कोईन कोई सड़ी अंतर है इसके पिछे और क्या गहरा सड़ी अंतर है ये बात भी सोचने का विश्य है 2019 के तुनाओं से पहले जब सुनाली फोगाट जी अलग-अलग जगह से टिकट मांग रही थी उस समय भी उने एक बयान दिया था कि मेरे पास कई लिताओं का हिलाज है अगर मुझे टिकट नहीं मिलेगी तो मैं बड़े बड़े राज खोल दूँगी आज हमें लगता है कि वो राज उसके साथ ही तपन होगी एक बात बड़ी सपस्ट है उनके परिवार ने बयान दिया है कि सुना लिफ होगाड ने कल स्याम को बात करी जबे लगको सुना दिए कितनी बड़ी बात होगी कितना बड़ा होगा मैं क्या कहना चाहेंगे आखरी बार किस टाइम आपकी बात होती सुना लिए से कल ने का सुना बात होगी को यह से कहने लगी मेरे न कुछ गडबड होगी है सरी मेरे को पता ने को खाना खाते ही ऐसे हुजता है क्या प्रोबलम है जैसे कुछ कर रहा हो कोई मेरे उपस है भी मेरे मेरे को कुछ कड़ बड़ लगरा है कि मैं मेरे को कुछ साजी सो रही है कि मेरे को खाने में कुछ अजीब लगता है खाना क्का आजीम लगता है एक बात मैं सो की सो कह देता हूं हम ड़ने वाड़े लोग में किसी से कोई भी हो उसके खाने में कोई न कोई जैर या को इनको इसी चीज मिलाई गई है जिससे उसके सरीर में नुक्सान हुआ है चाहे आर्ट पर नुक्सान हुआ हो आज कल तो बड़े इस युगमत बड़े खतरनाक जैर है इस युगमत तो ऐसी टेवलेटे बढ़ी हुई है कि वो देने से आठ तक पहलो जाते हैं सो पर तिसके पिछे गैरा राज है और किस किस के राज सोनाली जी ले रही थी ये राज भी आज उसके साथ दफन होने का काम हो गया है लेकिन जनता को पता है किन लोगों को खता था सोनाली की बात से जब से उप चुनाओ कि बात सली है तभी से ही सोना ली फगाट अपने आपको अंजस अलग मह्शूस कर रही थी उनके पेज़ पर कुछ बते ना आपको बताओंगा जो लिखी है उन्हों लिखिया है मेरी मैनत का असर तो देखे जमानेी जमी त उसने एक दिन लिखिया आंदी हो या तुफान ना थमी मेरी होसले की उड़ान इमानदारी और सचाई है मेरी पैचान तेरे मेरे जाने के एक bigger बात जब हिटियास लिक्या जाएगा तो मुझे योद्धार तुझे घड़ार कहा जाएगा किसको कहिए उसने 근데 पर एक सायरी के मातं़े किसने कहीं किसको कहिए उसने पीठ पे करोगे वार तो अलग भात है सोना लिजी आपने पेज पर लिखिया है पीठ पे करोगे वार तो अलग भात है सामने से आओगे तो इस योदा को पाओगे कभी भी आजमा ले नses मरदनी में कितनी है जान हम है उस महान सुरुजनल की संतार किसके लिए लिखा है जिस पारिटी में वो थी उस पारिटी के लगातार टिकट की वो मान कर रही थी उसके लिए उसने ये सायरी लिखी है उसने निच्चे लिखा है राम राम दोस्तों आज के इसाब से सायरी भी करने लगी हूँ इसी पर एक बात सुन लो सायरी जब कोई आदमें पेज पर लिखता तो कहीं ना कहीं कोई दिक्कत वतिर पर सुना अपने बैन को अपनी मा को उसने बताई है कि मेरे वो खाने में कुछ दिया गया है काना खाने के बाद मागल अलग मैसुस करती हूं मैं आपको बता देता हू खाने मुसको ऐसा कोई पोईजन दिया था जिससे एक खाने के बाद उसकी आर्टमिट बढ़ की और आर्टमिट बढ़ने से उसका जी दुख पाने लगया और जी दुख पाने के बाद रात को उसकी मोट होगी इसे साफ हजाईर है कि कोई मामला है लेकिन सरम की बात है कि वो BJP की बहुत बड़ी नेता थी अभी तक इस पालिट के किसी एक भी नेता की स्टेटमेंट नहीं आई है विपक्स ने इस बात को उठा रखिया है आज परते करियाना का हर आदमी कहता है कि ये आच्छा नहीं ये तो अत्या की गई है इसकी जांच होने चाहिए लेकिन सरकार का कोई भी नुमाएंदा अभी तक किसी भी परकार की स्टेटमेंट नहीं दी है मैं तो कहुँगा कि BJP की नेतरी थी BJP वाला को सबसे पहले आगाना चाहिए था और अगा की कहना चाहिए था हम इसकी जांच करवाएंगे डॉक्टरों के बॉर्ड से इसका मेडिकल करवाएंगे अगर इसकी गहनता से जांच होई तो कई सपेद पोस्ट नंगे हो सकते है सुनने में आया है सुतरों के हावाले से पता है पहले भी कई बार उसना अपनी बातों में समझाया है कि कई सपेद पोस्ट लोगों के राज उसना अपने सीने में दबा रखे थे कई सपेद पोस्ट लोगों का जुगाड उसके पास था और वो चली गई तो इसका मतलब वो राज दफन होगे अगर उसकी सई तरीके से जांच नहीं की गई तो एक बात लोट कर लो पूरा अरियाना ये माननेगा कि भई बात सुनो ये मोत जो है ये रहस्यमई मोत नहीं है ये अत्या है ये रहस्यमई अत्या है माननी जाएगी मैं तो एक बात कहूंगा कि राजनितिक बहिश्य में इन दिनों जो प्रिस्टतियां उसके साht बनी थी उसके बारे में काफी विस्तार से मुझे बताया और हमने समझा कि गहरा राजनितिक दबाओ बनाया जा रहा था उसके उपर कि आप इस चुनाओ से दूर अट जाओ उसके उपर दबाओ बनाया जा रहा था देखो एक बात मैं जरूर बताऊंगा सोनाली फोगाट का जो रहषय में नितन हुआ है उसके पिछे उसका गहरा कोई राज है और मैं तो कहूंगा कि उसकी बिचारी की छोटी सी बेटी है एक आज हमें उस बेटी पे तरस आता है कि वो अक्यली उसका मा बाप दोनों चले गई, मा भी चले गई, बाप भी शीकार, बाप भी चला गई और मा भी राजनिती सडीयंतर की सिकार हो गई, ये इस परकार की राजनिती है हमें बड़ा दुख है इस बात का मैं तो आखरी में एक यह बात कहूँ आप लोगों को कि हम मांग करते है पुर्जोर तरिके से कि इसकी से बी आई से जांच होने चाहिए क्योंकि इसके पिछे गैरा सडी अंतर है और हमारी मांग है बीजेपी सरकार से की आपकी ही नेतरी है और आपको तुष्किजाद जरूर करवाने चाहिए देखो खुद उसने लिख्या अपने पेज के उपर कि राज़ितिक जमीन जो उन्होंने आदलपूर में त्यार की थी उसे किसे कने के डर से बड़ी इसके पिछे का राज क्या है अज परदेश की जनता ये राज जालना चाहती है इसलिए इसलिए इसकी सीबियाई की जाच हम जोड़ लगाके मांगते हैं चैनेता बीजेपी की हो चैनेता किसी की भी हो हम हमारा फर्ज निभाने के लिए त्यार रहते हैं हमारे राज नितिक विचारा लग थे लेकिन अगर किसी के साथ अन्याय होता है चाहिए बीजेपी के मुख्य मंतरी के साथ भी अगर अन्याय होगा तो हम उसको लिए भी न्याय मांगने का काम करेंगे हमने सुनने में आया है कि इनके संबन जो है सोनाली जी के बहुत बड़े बड़े निताओं से थे भाई कोई न कोई राज की बात पावेगी तभी तो एक ओटल में उसको कुछ खिलाया गया उसना अपड़ी बैन को और अपड़ी मा को बताया है बार बार अपड़ी पड़े पैज बार लिखे हैं याकीन पेदा होता है कि उसकी अत्या हुई है नए कि आथा हुआ है 41 साल 42 साल की उमर में आर्ट अटेक है और आर्ट अटेक आने के बाद तो दर्द होता है डॉक्टर के पाद जा सकते है पहले से पता चलता थोड़ा बहुत है इस हिसाब से एक ही बात निकल के आव है कि इसके पिछे गहरा सडी अंतर है और तुरंत मुख्या मंतरी जी को इस पर अपनी सफाई देने चाहिए और इसकी सीबी आई की जात के लिए सिपारिश करने चाहिए अगर लेट होगे तो दबा दी जाएंगे पिछले कितने दिनों से एक बिने से जिस जिस इने ताउं से उसकी बात हुई है उसकी कोल डिटेल को उपन किया जाए जो भी किसी के साथ उसने चैट करी है वो चैट को उपन किया जाए इससे भी बहुत बड़ा परदा फास हो सकता है हमारे को सुत्रों के वाले से पता चला है कि काफी काफी हमने सुत्रों के पता चला है कि काफी बड़े बड़े नेताओं से उसने चैट से बात करी है उसने फोन पर बात करी है तो कम से कम उनका रिकार जो है वो जनता के सामने ओपन किया जाए नहीं तो इस परकार तो भी यह तो वह बन जाएगा अंदा पिस्ट से कुता खाए या तो नेत्री सोनाली फोगाट की मरेश्य मरी मोत की सेविया इजाच करवाए जाए इससे पहले भी कही घठना होई है श्री देवी जी एक विदेशी ओटल में संदीगत मर्थ की उसकी हुई और आज तक उपरदा डाल दिया गया और बात को रफा तफा कर दिया गया चैए आप जाच से क्यों बागते हो आप जाच क्यों नहीं करवाते दूद का दूदर पाणी का पाणी हो जाएगा इसलिए एक बार फिर हम दबाओ दे के पूरे अर्याना की जनता की आवाज बनके मैं परदेश के मुख्य मंतरी और देश के गर्यमंतरी से मैं मान करता हूं कि सोनाल और फिर मैं आपको एक बात कहूंगा कि एक तारीस साल की उमर में सोना लीजी आपके बीच नहीं रही बड़ा दुख भी है में जो जारू निता भी थी और टिक टॉक सटार भी थी उसकी मौत जो है वो रहसे में तो थी थी क्योंकि उसने के पेज अगर उठागे देखोगे कि आप उसका टिविटर हैंडल उठागे देखोगे उसपे जो बात में लिख रखी हैं वो बात समझने की है सिरफ ऑप नजर मारो उसके पेज बाजो हमने नजर मारी है एक लास्ट मैं बहुताओंगा उसने लिखे था तुम गिराने में लगे थे तुमने सोचा नहीं मैं गिरा तो मसला बनके खड़ा हो जाओंगा मुझे को चलने दो अकेला अभी मेरा सफर रास्ता रोका तो काफिला बनकर खड़ा हो जाओंगा क्या मतलब है कौन गिरा रहा था उसको कौन उसके पिछे लगया हुआ था और फिर कहती है कि काफिला बनकर खड़ा हो जाओगा गिराना मतलब मारना इसका मतलब ये है कि उसको कही ना कही दमकिया मिल रही थी और दमकिया सिरफ और सिरफ मेरे इसाब से जातक मैं सोचता बड़े बड़े सियासी खेल जो खेले गए हैं उसमें हो सकता है इसलिए हम जाँच की मांग करते हैं सुत्रों के अवाले से हम आपी नाम का खुलासा नहीं करेंगे लेकिन सबूत के साथ हम बड़े बड़े लोगों को एकस्पोज भी करेंगे अगर इसकी जाँच नहीं रखेंगे कि इन इन नेताओं के राज सोना ली जी ने दमा रखे थे और उन राज खोलने की दमकी वो देरी थी और उन चुनाओ शिर्पे था हो सकता है कोई बड़ा खेला उनके साथ खेला गया हो और वो अपना जीवन छोड़के चले गी आज मेरा दुख जो है उसकी ब ते के साथ है वो बच्चे जो है तो बड़े दुखी होते हैं देखो बगवान से प्रातना करते हैं इस बच्शों को आप सकती दे उन बच्चों को को आप एक माँ और बाप का प्यार दे मैं तो पूरी जंता से यह फ्रातना करता हूं जी जो सवालत ले पर सोना घंटे प हाँ देखो यह और देख लोगी 14-15 गंटे पहले उसने इस्टाग आराम पर यह एक वीडियो लगाया अपनी फोटो के साथ है एक गाना डाल लिया उस गाने में लिख रहा कि पल दोपल के मेमान है पल दोपल का इसका मतलब उसको अंदेशा हो गया था कि तुम्हारी मौत हो आद्सा नहीं वह एक अत्या है और अभी तक जिन लोग बड़े लोगों की इस परकार अत्या हुई है उनको दबा दिया गया हम चाथते हैं कि इस केस को भी इस परकार नहीं दबाया जाए इसकी जांच करवाई जाए और जांच में जिस नेता का या किसी भी बड़े आद तो हम सबूतों के साथ आपके सामने फिर बड़े-बड़े लोगों को अक्सकोज करने के लिए अगर यह ठंड़े बस्ते में जाता है बीजेपी सरकार्स की जांच नहीं करवाती है तो सारे बड़े-बड़े बीजेपी गिनिता संदे के गेर हम आज आएंगे